आज अपन देखेंगे ग्रेनम। कल अपने क्लोरोप्लास्ट तक पढ़ा था। क्लोरोप्लास्ट में रुबिस्को इन सब के बारे में देखा था, inner membrane, outer membrane, stroma इनके बारे में देखा था। आज अपन देखेंगे ऑक्सीजनेशन एक्टिविटी, कार्ब एंड ये सब देखा था अपन। आज अपन ग्रेनम, क्लोरोप्लास्ट में ग्रेनम स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे अपन। ग्रेनम, ग्रेनम मतलब इस तरह से जो ग्रेनम, ग्रेना प्रेजेंट होते हैं वो। अब एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे कंसेप्ट है कि ग्रेनम जो होता है इसमें दो मेम्ब्रेन होती है ग्रेनम की, एक अप्रेस्ड मेम्ब्रेन, एक नॉन अप्रेस्ड मेम्ब्रेन। एक अप्रेस्ड मेम्ब्रेन और एक non appressed membrane. Non appressed membrane मतलब ये जो बाहर की टोटल जो लेयर है वो नॉन अप्रेस्ड मेम्ब्रेन है। अप्रेस्ड मेम्ब्रेन हर एक इंडिविजुअल के जो ग्रेना की जो वो है वो अप्रेस्ड मेम्ब्रेन कहलाएगी। तो अप्रेस्ड मेम्ब्रेन के अंदर कौन सी एक्टिविटी होती है? P S second, photosynthesis second and वो पी एस फर्स्ट लिस्ट अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, बट दोनों ही प्रेजेंट होते हैं। And cytochrome B six complex भी इसमें प्रेजेंट होता है अप्रेस्ड मेम्ब्रेन के अंदर। एंड इसकी नॉन अप्रेस्ड मेम्ब्रेन के अंदर only P S first and A T P synthetase cytochrome B six complex. ये दोनों के बीच का डिफरेंस कई बार एग्जाम में आ जाता है कि अप्रेस्ड मेम्ब्रेन में मतलब इसकी कोई ऐसे लाइन आ जाएगी कि जो कंसेप्ट पूछते हैं कि कौन सी मतलब ये सही है या नहीं है लाइन टाइप का, इस तरह से आता है क्वेश्चन इसमें। P S second and P S first जो होते हैं वो दोनों अप्रेस्ड मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, नॉन अप्रेस्ड मेम्ब्रेन में P S first only present होता है। आगे देखो, ये जो है जैसे ग्रेनम, ये इसके मैकेनिकल प्रेशर अगर अपने इस पे दे तो ये जो, जो इनर जो इसकी इनसाइड जो इनर मेम्ब्रेन जो अगर ब्रोक ब्रोकन होके बाहर आएगी, इनसाइड आउट वेसिकल कहेंगे, जिसको कि अप्रेस्ड मेम्ब्रेन भी कहेंगे अपन। अपने देखा ना कि यहाँ जो है अंदर की जो मेम्ब्रेन है वो इनसाइड अप्रेस्ड मेम्ब्रेन है, तो इनसाइड आउट वेसिकल जिसमें कि अप्रेस्ड मेम्ब्रेन होगी, और जो बाहर वाली जो मेम्ब्रेन होगी इसको राइट साइड आउट वेसिकल कहेंगे, जिसको कि नॉन अप्रेस्ड मेम्ब्रेन कहते हैं अपन। देन आगे अब अपन पढ़ेंगे थाइलेकोइड के बारे में। थाइलेकोइड जो होता है, थाइलेकोइड में जो होता है लिपिड के बाइलेयर प्रेजेंट होती है, ल्यूमेन रहता है, जेंथोफिल वाइलोजेंथिन एक्टिविटी होती है, स्ट्रोमा होता है, वाटर प्लस साल्ट इसके बीच के अंदर ल्यूमेन में प्रेजेंट रहता है ये। और इसकी जो स्ट्रोमा की जो पीएच, जो बीच में स्ट्रोमा की जो पीएच जो रहती है वो सेवन पॉइंट जीरो के समथिंग रहती है। एक क्वेश्चन है जेंथोफिल साइकिल, जो कि एमएससी लेवल या अच्छा क्वेश्चन है कि मतलब कंसेप्ट है जेंथोफिल साइकिल के बारे में देखते हैं अपन। जेंथोफिल साइकिल क्या होती है कि वाइलोजेंथिन कोई कंपाउंड है, वाइलोजेंथिन से एंथ्रा जेंथिन, एंथ्राजेंथिन से जियाजेंथिन, वाइलोजेंथिन से एंथ्राजेंथिन कौन बनाता है? जियाजेंथिन, वाइलोजेंथिन से anthraxanthin and anthraxanthin zeaxanthin, zeaxanthin epoxidase and zeaxanthin से वाइलोजेंथिन कौन होता है? वाइलोजेंथिन डिपॉक्सीडेज। वाइलोजेंथिन ल्यूमेन में प्रेजेंट होता है, जो कि एच प्लस इसकी जो पीएच जो है वो 5.2 होती है। ये सारे लाइट को एब्जॉर्ब करके लाइट को कम करते हैं, ठीक है। ये सारे लाइट को एब्जॉर्ब, लाइट के मतलब लाइट प्रेशर से प्लांट्स को बचाते हैं, ये सारी ज़ैंथोफिल साइकिल जो होती है। अब देखिए ज़ैंथोफिल साइकिल क्या होती है। It is a protective mechanism of conversion of xanthophyll molecule occurs on thylakoid membrane. It is non photochemical quenching N P Q, मतलब जलने से बचाता है इसको, नॉन फोटोकेमिकल क्वेंचिंग है। जब भी प्लांट्स जो होता है उसको बहुत ज़्यादा ऐसे सन की लाइट मिलती है, then उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ज़ैंथोफिल साइकिल प्लांट्स के अंदर चलती है, ठीक है। ज़ैंथोफिल साइकिल क्या है? वाइलोजेंथिन से एंथ्राजेंथिन, एंथ्राजेंथिन जियाजेंथिन, और जियाजेंथिन से अगर वाइलोजेंथिन बनता है तो वाइलोजेंथिन डिपॉक्सीडेज, वाइलोजेंथिन से जियाजेंथिन, जियाजेंथिन एपॉक्सीडेज। और ये क्या होती है? प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है ज़ैंथोफिल मॉलिक्यूल की, ठीक है। It is a non photochemical quenching, first line of defence भी अपन प्लांट्स का इसको बोलते हैं। It is divided in three part, stroma, membrane and lumen, ठीक है। हाई लाइट इंटेंसिटी, जैसे हाई लाइट इंटेंसिटी है प्लांट्स के ऊपर, हाई लाइट की इंटेंसिटी है, xanthophyll cycle first line of defence start होगा, देन टॉक्सिक फोटो प्रोडक्ट्स बनेंगे। टॉक्सिक फोटो प्रोडक्ट्स में ट्रिपलेट क्लोरोफिल, जैसे photo product oxygen H two two H, मतलब एंटीऑक्सीडेंट्स बनेंगे, और जिसको रोस ये बोलेंगे अपन, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज बनेंगे। Toxic photo product and scavenging system antioxidants बनेंगे, beta carotene, vitamin C, vitamin E, S O D, super oxide dismutase, reducing glutathione, ये सब बनेंगे। उसके बाद photo oxidation of D one protein of P S second, D one protein P S, D one protein of P S second, photo oxidation होगा डी वन प्रोटीन में पी एस सेकंड में। देन फोटो इनहिबिशन होगा और photosynthesis का टेम्पररी इनहिबिशन होगा, परमानेंट इनहिबिशन नहीं होगा। परमानेंट इनहिबिशन होगा तो प्लांट की डेथ हो जाएगी अगर photosynthesis नहीं करेगा तो। Then new D one protein का फॉर्मेशन होता है और photosynthesis रिस्टोर हो जाता है। तो जो इनहिबिशन किसने करवाया? डी वन प्रोटीन ने पी एस सेकेंड के अंदर, और डी वन प्रोटीन ने क्या किया? रिस्टोर किया उसको। तो ज़ैंथोफिल साइकिल जब हुई तो जैसे हाई लाइट इंटेंसिटी हुई, ज़ैंथोफिल साइकिल चली, ज़ैंथोफिल साइकिल ने टॉक्सिक फोटो प्रोडक्ट बनाया, रोस प्रोडक्ट बना दिए, beta carotene, vitamin E C, super dioxide, reducing glutathione सब बनाया। Then photo oxidation of D one protein and P S of P S second के अंदर, देन फोटो इनिबिशन हो गया temporary, then new D one protein बनी और photosynthesis वापस से रिस्टोर हो गया। देखो xanthophyll cycle, degradation of D one protein, D one protein का डिग्रेड हुआ तो photosynthesis वापस से रिस्टोर हो गई। Then thermal dissipation part of photo product, photo protection. अब अपन पढ़ेंगे स्ट्रोमा। स्ट्रोमा के बारे में देखते हैं अपन। स्ट्रोमा के अगर अपन स्ट्रक्चर की बात करें तो इसकी जो स्ट्रक्चर देखो बाहर की तरफ, अंदर की तरफ ल्यूमेन एच टू, ल्यूमेन है, स्ट्रोमा है। तो इसके अंदर पी एस सेकेंड के अंदर, जैसे कि पी एस सेकेंड के अंदर D one protein, P S second के अंदर D one and D two protein present होती है। पी एस सेकेंड के अंदर D one and D two protein रहती है। कैरोटिनोइड, कैरोटिनोइड beta carotene and lutein, L H C second, integrin membrane protein, plastoquinone diffusible, cytochrome B six F large immobile multi subunit protein, ठीक है। और इसके अंदर ही, इसके ल्यूमेन के अंदर वाटर ऑक्सीडाइजिंग एंजाइम कॉम्प्लेक्स भी होता है, ठीक है। और प्लास्टोसाइनिन भी प्रेजेंट होता है स्ट्रोमा में। देन अगर अपन इसकी बात करें, ये पी एस सेकंड की बात है, पी एस सेकंड में कौन कौन से प्रोटीन है, D one and D two protein. And P S first के अंदर कौन सी है, P S A A protein, P S A B protein, ठीक है। और एल एच सी भी होते हैं, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है। Carotenoids, P S first quantasome, F N R, ferredoxin, A T P synthetase, ये सब इसके स्ट्रक्चर पे है। तो इसके स्ट्रक्चर को अपन देखेंगे P S second and P S first में, पी एस सेकंड में D one and D two protein, P S first, first में P S A A and P S A B protein. P S second, P S second की अगर बात कर रहे हैं अपन, पी एस सेकंड तो जैसे अपन ने देखा था ना कि अगर पी एस सेकंड की बात आई है तो ये अप्रेस्ड मेम्ब्रेन, अप्रेस्ड मेम्ब्रेन की बात अपने कहाँ करी, यहाँ करी है पी एस सेकंड में। P S second, P S first appressed membrane, then P S first and A T P synthesis unstroked stromal lamellae non appressed membrane, non appressed membrane में पी एस फर्स्ट होगा, ठीक है। अब अपन पढ़ेंगे क्वांटासोम, ये ठीक है, ये अपन ने पढ़ लिया इसके बारे में, स्ट्रोमा के बारे में, ये इसकी स्ट्रक्चर देख ली, और D one D one two protein, P S A, P S A B थोड़ी स्ट्रक्चर के बारे में देख लिया। पी एस सेकंड जो होता है वो अप्रेस्ड मेम्ब्रेन और पी एस फर्स्ट जो होता है नॉन अप्रेस्ड मेम्ब्रेन। अब अपन देखेंगे क्वांटासोम के बारे में। क्वांटासोम, क्वांटासोम क्या होता है, inner face of thylakoid discovered by Park and Biggin ने क्वांटासोम को डिस्कवर्ड किया। और inner face of thylakoid, antenna complex photosynthetic unit भी कहते हैं अपन क्वांटासोम को, फोटोसिंथेटिक यूनिट क्वांटासोम, ठीक है। कई बार क्वेश्चन आता है कि फोटोसिंथेटिक यूनिट तो क्वांटासोम। देखिए इसके स्ट्रक्चर के बारे में, क्लोरोफिल ये सबसे अंदर, सबसे अंदर रिएक्शन सेंटर है, देन फिर chlorophyll A, chlorophyll B and beta के कैरोटीन, बीटा कैरोटीन बाहर की तरफ। Accessory pigment protection, beta carotene क्या होता है, एक्सेसरी पिगमेंट प्रोटेक्शन होता है, पिगमेंट मॉलिक्यूल्स क्वांटासोम। एंड ये रिएक्शन सेंटर, रिएक्शन सेंटर बीच में होता है क्वांटासोम के, लाइट रिएक्शन सेंटर भी बोलते हैं अपन इसको। लाइट रिएक्शन सेंटर मतलब दो रिएक्शन सेंटर होंगे, six eighty and seven hundred nanometre जो होता है वो। तो सिक्स एटी नैनोमीटर मतलब पी एस सेकेंड एंड, ठीक है, और इसमें P S first seven hundred nanometre में। अब अपन बात करेंगे ल्यूमेन, सिक्स एटी रेड होगा और सेवेंटी हंड्रेड नैनोमीटर जो होता है वो फार रेड लाइट होती है। ल्यूमेन की बात करते हैं अपन, lumen water and salt, lumen में क्या होगा, वाटर एंड सॉल्ट होगा, फोटो ऑक्सीडेशन ऑफ वाटर होगा और फोटोलाइसिस ऑफ वाटर भी होगा। फोटो ऑक्सीडेशन ऑफ वाटर या फोटोलाइसिस ऑफ वाटर ल्यूमेन करता है, ठीक है। अब ल्यूमेन में फोटो ऑक्सीडेशन या फोटोलाइसिस कैसे होता है, तो देखिए जैसे H two O, two H two O अपन बात करते हैं कि अपने पास दो वाटर मॉलिक्यूल है, जिसको अपन अगर ऐसे डिवाइड वो खोलेंगे तो एच ओ एच अपन ऐसे लिख सकते हैं उसको। देखिए सबसे पहले एक वाटर मॉलिक्यूल जो रहेगा वो क्या करेगा, H plus plus electron plus O H minus में टूट जाएगा। Then इसमें से H plus और इलेक्ट्रॉन जो है इसका ये निकल जाएँगे, क्या बचा? ओ एच माइनस, और एक एच ओ एच है अपने पास, अपन सिर्फ एक को ब्रेक कर रहे हैं, एक साथ एक का ब्रेकेज हो रहा है, फोटोलाइसिस हो रहा है। तो क्या होगा, अब ये जो ओ एच है ये भी डिवाइड हो जाएगा किसमें, एच प्लस में, इलेक्ट्रॉन में, प्लस ऑक्सीजन में, ओ में। तो एच ओ एच हो, ये नीचे चल रहा है, ठीक है। अब ये एच प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन ये भी निकल जाएँगे, एक ऑक्सीजन यहाँ पे रह गया और ये नीचे वाला एच ओ एच रह गया। नीचे वाला जो है H plus plus electron plus O H minus, ठीक है, ये H plus plus electron plus O H minus, और नी फिर इसका एच प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन नीचे वाले का भी चला जाएगा, फिर इसमें O and O H minus रहेगा, फिर इसका फोटोलाइसिस होगा तो एच प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो ये एच प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन निकल जाएँगे, अपने पास क्या रह गए, दो ऑक्सीजन, और अपन को फाइनली ऑक्सीजन मिल गई। तो अपन जो कह रहे हैं, जैसे जो भी है वान नील ने भी एक्सपेरिमेंट किया, सबने बताया कि साइंटिस्ट ने कि जो ऑक्सीजन होती है वो अपन को वाटर मॉलिक्यूल से मिलती है, तो इस तरह से मिलती है, फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होके ही अपन को ऑक्सीजन मिलती है। कैसे मिलती है, दो वाटर के मॉलिक्यूल रहते हैं, दोनों वाटर मॉलिक्यूल जो होते हैं वो इस तरह से वो करते हैं, मतलब ब्रेक होते हैं, H plus plus electron O H minus में ये निकल जाता है, then फिर ओ एच रहता है, ओ एच भी इसमें ब्रेक होता है, ये निकल जाता है, नीचे वाला जो वाटर मॉलिक्यूल होता है ये ब्रेक होता है, ये निकल जाता है, और फाइनली अपने पास दो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल रहते हैं। अगर अपने इस रिएक्शन को शॉर्ट में देखना चाहे, two H two O water oxidising enzyme complex की प्रेजेंस में four H plus plus four electron, four H plus निकल गए एंड फोर इलेक्ट्रॉन निकल गए, और फाइनली अपन को एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल मिल गया। तो दो वाटर मॉलिक्यूल से एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल मिल गया अपन को, ठीक है। Water oxidising enzyme complex stroma, ये रेड लाइट ल्यूमेन, तो ये इसमें मतलब इस तरह से बताया गया थोड़ा कि जो दो इलेक्ट्रॉन जो ये जा रहे थे इधर से, इन सबको बारे में यहाँ बताया कि दो इलेक्ट्रॉन प्लस दो electron plus two H plus plus two H plus plus oxygen two H two से किस तरह से वाटर ऑक्सीडाइजिंग एंजाइम कॉम्प्लेक्स, और जो ये दो इलेक्ट्रॉन निकले ये उसमें लाइट रिएक्शन में पार्ट ले लेते हैं। जो ये दो दो इलेक्ट्रॉन निकले वन टू थ्री फोर, तो दो इलेक्ट्रॉन जो निकले ये वाटर इसके अंदर लाइट रिएक्शन में पार्ट ले लेते हैं यहाँ से, ठीक है। अपन इसको थोड़ा और देख सकते हैं अभी, tyrosine Z of D one protein of P S second ferryboat, D one and D two protein कहाँ पे होगी, पी एस सेकंड में। Koch S state mechanism scientist का नाम है कोक करके। Water oxidising enzyme complex four manganese one clo chlorine one calcium, tyrosine Z, ठीक है। ये दो दो वाटर मॉलिक्यूल अपने पास प्रेजेंट है, two photon H plus S one reaction हो गया, एस टू होगी, two photon S three reaction S four, और फाइनली अपने को एक ऑक्सीजन मिल जाएगा। वही है, इसी को इसने डायग्रामेटिकली थोड़ा सा बताया। टू एच टू प्लस आठ photon four H plus plus four oxygen plus oxygen. Quantum requirement, how many photons are required to break two H two O to produce one oxygen is known quantum requirement. Quantum requirement क्या होती है? क्वांटम रिक्वायरमेंट का मतलब होता है कि अपन को टू एच टू ओ के ब्रेक के लिए कितने और एक ऑक्सीजन के प्रोड्यूस प्रोड्यूस के लिए कितने जो है फोटॉन्स की रिक्वायर्ड हुई, वो ही क्वांटम रिक्वायरमेंट कहलाता है। क्वांटम यील्ड क्या होती है? आठ फोटोन से एक ऑक्सीजन मिला, एक फोटोन से एक, आठ फोटोन से एक ऑक्सीजन मिला अपन को, आठ फोटोन के यूज सिर्फ एक ऑक्सीजन मिला, तो एक फोटोन से अगर मैं कहूँ तो one by eight, zero point one two five, मतलब बारह पॉइंट पाँच परसेंट क्वांटम यील्ड है अपनी। When light reach up to reaction center, two electron are released. The energy of one photon is required to release one electron from chlorophyll A. Upon absorption of a photon, a chlorophyll molecule gets converted into excited state when the energy of photon Upon absorption of a photon, a chlorophyll molecule gets converted into its excited state when the energy of photon is equal to the energy gap between ground state and most excited state. ये कुछ बताया इन लोगों ने, ठीक है। और कल अपन पढ़ेंगे, आज तो यहीं तक करते हैं, कल अपन पढ़ेंगे photosynthesis में लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन, ठीक है। ये आप एक बार नोट्स देख लीजिए।